Hello student, how are you? Today we are going to discuss the reduced syllabus for the class 9th. Class 9th में जो सिलेबस रिड्यूस किया हुआ है वो किस टॉपिक से कौन सा जो पॉइंट है या कौन सा चैप्टर रिड्यूस किया हुआ है हम उसे देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम चैप्टर नंबर वन में देख रहे हैं नंबर सिस्टम, तो नंबर सिस्टम के इस चैप्टर में जो सीबीएसई ने जो पोर्शन डिलीट किया है वो पोर्शन आपको यहाँ से आएगा, यहाँ पे समझ में आएगा बच्चों कि सीबीएसई ने चैप्टर नंबर जो वन है रियल नंबर, उसमें से ये जो लिखा है representing real number on the number line, ये जो पोर्शन है, है ना, इस पोर्शन को रिड्यूस किया हुआ है। ओके, तो इस जो पोर्शन रिड्यूस हुआ है उसके बेस पर जो एक्सरसाइज है वन पॉइंट फोर, ये एक्सरसाइज जो है अब हमें नहीं करनी है। ओके, उसके बाद जो सीबीएसई ने इस चैप्टर में जो सेकंड पॉइंट रिड्यूस किया हुआ है वो है एंथ रूट, है ना, ऑफ अ रियल नंबर। तो nth root of real number की जो डेफिनेशन है वो हमें नहीं करनी है। ओके, यहाँ पर दिया हुआ है nth root of rational number, तो केवल डेफिनेशन नहीं करनी है, बाकी पोर्शन आपको एज इट इज़ करना है। ठीक है, तो ये बात हुई हमारे चैप्टर नंबर वन की। अब हम आते हैं चैप्टर नंबर टू पर, जिसका नाम है पॉलीनोमियल। पॉलीनोमियल्स चैप्टर में जो पोर्शन सीबीएसई ने डिलीट किया है हम उसे देखते हैं। तो सीबीएसई ने यहाँ से क्या डिलीट किया है, रिमाइंडर थ्योरम। ये जो रिमाइंडर थ्योरम का जो आपको जो टॉपिक दिखाई दे रहा है, यहाँ पे पॉइंट दिखाई दे रहा है, इसे क्या किया हुआ है, डिलीट किया हुआ है। तो इसका जो थ्योरम है, है ना, उसका स्टेटमेंट भी किया हुआ है और साथ ही साथ उसके एग्जाम्पल भी डिलीट किए हुए हैं। तो इस जो पोर्शन डिलीट किया है उसके बेस्ड पर जो एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री है, ये एक्सरसाइज हमें नहीं करनी है। ओके, और इसी चैप्टर में सीबीएसई ने फैक्टर जो थ्योरम है, फैक्टर थ्योरम जो दिख रहा है, इसका स्टेटमेंट भी उन्होंने रिड्यूस किया हुआ है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, स्टेटमेंट नहीं करना है। बाकी इसके बेस्ड के जो क्वेश्चन है वो आपको कर लेने हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हम जो चैप्टर नंबर टू के अगले पॉइंट की बात करते हैं। तो यहाँ पर यदि हम एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ की बात करते हैं तो ये आइडेंटिटी वन टू थ्री फोर इसके बेस्ड के क्वेश्चन हमको पूरे करने हैं। साथ साथ में आइडेंटिटी फाइव ये भी करने हैं, है ना, आइडेंटिटी सिक्स और सेवन ये आइडेंटिटी करनी है। लेकिन ध्यान ये रखना है कि आइडेंटिटी एट है, है ना, ये जो आइडेंटिटी है इसके बेस्ड के जो क्वेश्चन है, है ना, इस पर जो आधारित क्वेश्चन है इसे आपको नहीं करना है। तो इन एक्सरसाइज में आपको देख लेना है कि इस आइडेंटिटी के बेस्ड में कौन-कौन से क्वेश्चन है। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन जो दिखाई दे रहे हैं, जैसे ये है, है ना, इस प्रकार का क्वेश्चन, ये वाला कोई क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है आपको नहीं करने हैं। और भी आप देख लीजिए जो क्वेश्चन इस आइडेंटिटी के बेस्ड पर सॉल्व किए हुए हैं उसे आपको नहीं करना है। तो ये बात हुई है हमारे चैप्टर नंबर टू तक की। तो स्टूडेंट अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर चैप्टर नंबर थ्री में। तो चैप्टर नंबर थ्री जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है उसमें किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं किया हुआ है। ये पूरी जो चैप्टर है आपको पूरा एज इट इज़ पढ़ना है, ठीक है। तो अब हम इसको, इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर चैप्टर नंबर आते हैं फोर पे, जिसका नाम है linear equation in two variable. तो linear equation in two variable में जो चैप्टर जो क्वेश्चन है रेशो एंड प्रोपोर्शनल का जो क्वेश्चन है, है ना, फोर पॉइंट वन, इसमें जो क्वेश्चन है रेशो एंड प्रोपोर्शनल के बेस पर उसको आपको नहीं करना है, ठीक है बच्चों। इसके बाद आगे हम देखते हैं कि इस चैप्टर से कुछ भी डिलीट नहीं किया हुआ है। अब हम आते हैं चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन ऑफ यूक्लिड ज्योमेट्री। तो ये पूरा पूरा जो चैप्टर है डिलीट कर दिया गया है, ये चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है। चलिए इसके बाद अगला जो चैप्टर है chapter number six lines and angles. तो इसमें से कौन सा पोर्शन डिलीट किया हुआ है हम देखते हैं बच्चों। वैसे तो लगभग पूरा जो चैप्टर है ये आपको करना है, है ना। इस चैप्टर में किसी भी प्रकार का डिलीट नहीं किया गया है, तो ये जो चैप्टर है आपको एज इट इज़ पूरा पूरा पढ़ाई करना है, पढ़ना है। ओके, इसमें किसी भी प्रकार की डिलीशन नहीं हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में देखना है कि आपको कौन सा पोर्शन डिलीट किया हुआ है। तो चैप्टर नंबर सेवन की बात करते हैं तो चैप्टर नंबर सेवन में आप एक जगह देखेंगे ए एस ए, है ना, कंग्रुएंस रूल जो है ए एस ए यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, इसको आपको प्रूव नहीं करना है और इसे नहीं पढ़ना है। ठीक है, एक यहाँ पर आपको ये जो थ्योरम है इसे प्रूव नहीं करना है और इसे नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो इस प्रकार चैप्टर नंबर हमने जो सिक्स कर रहे हैं उसमें एक और पोर्शन है आइडेंट अनइक्वलिटीज इन अ ट्रायंगल। तो ये वाला जो पोर्शन है ये भी डिलीट किया हुआ है, तो इसके बेस्ड के जो क्वेश्चन है है ना, वो आपको नहीं करने हैं। ठीक, फिर आता है चैप्टर नंबर एट, इसमें क्वाड्रिलेटरल पढ़ना है आपको। तो क्वाड्रिलेटरल में कौन सा पोर्शन डिलीट किया हुआ है? तो क्वाड्रिलेटरल में जो पोर्शन डिलीट हुआ है वो है, चलिए बताते हैं कौन सा पोर्शन डिलीट किया हुआ है इन्होंने। हाँ, क्वाड्रिलेटरल में शायद कोई सा भी पोर्शन डिलीट नहीं किया हुआ है। ओके, तो आपको ये टॉपिक एज इट इज़ पढ़ना है। चलिए नेक्स्ट है area of parallelogram and triangle. तो इस पोर्शन, इस चैप्टर नंबर एट है, इसमें कुछ पोर्शन डिलीट किया हुआ है। कौन सा पोर्शन डिलीट किया हुआ है चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो पोर्शन डिलीट किया हुआ है वो है, हाँ, ये जो चैप्टर है ये पूरा पूरा जो है आपको डिलीट किया हुआ है, है ना। इस चैप्टर नाइन को पूरा डिलीट कर दिया गया है। अब बात आती है चैप्टर नंबर टेन की। चैप्टर नंबर टेन में जो सर्कल है, सर्कल चैप्टर से भी जो है कुछ पोर्शन डिलीट किया हुआ है, कुछ जो थ्योरम है वो डिलीट की है। तो थ्योरम सबसे पहले ये वाली थ्योरम है, theorem ten point five, there is only and only one circle passing through three given non collinear point, ये वाली थ्योरम डिलीट की हुई है। ओके, और इसके बाद एक थ्योरम और है टेन पॉइंट वन ज़ीरो, ये वाली जो थ्योरम है, ये वाली थ्योरम भी डिलीट की हुई है, है ना। कौन सी थ्योरम है? If a line segment joining two points subtends equal angle at two other point lying on a same side of the line containing the line segment for point lie on a circle. तो ये वाला जो थ्योरम है इसे डिलीट किया हुआ है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन चैप्टर नंबर इलेवन कंस्ट्रक्शन। तो इसमें जो है कंस्ट्रक्शन के चैप्टर में कोई सा भी जो है आपको पोर्शन जो है डिलीट नहीं किया हुआ है। अब हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं, हेरोन्स फार्मूला। तो इसमें जो फर्स्ट इसका जो पोर्शन है, है ना, जिसमें कि हम ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करते हैं हेरोन्स फार्मूला से, वो आपको करना है। लेकिन जो इसका सेकंड पार्ट है, कौन सा, application of Heron's formula to finding area of quadrilateral, ये वाला पोर्शन जो है क्वाड्रिलेटरल का एरिया फाइंड आउट करना हेरोन्स फार्मूले से, ये आपको नहीं करना है। तो ये नहीं करना है तो ये जो एक्सरसाइज है ट्वेल्व पॉइंट टू आपको ये नहीं करनी है। अब chapter number thirteen surface area and volume पूरा पूरा आपको पढ़ना है, इसमें किसी प्रकार का एडिशन नहीं हुआ है। अब अगला देखते हैं चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर कौन सा है इसके बाद, इसके बाद अब आएगा आपका चैप्टर नंबर फोर्टीन स्टैटिक्स। तो स्टैटिक्स का जो चैप्टर है उसमें आपको जो पोर्शन डिलीट किया हुआ है वो थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसमें हिस्टोग्राम है ना, ये वाला पोर्शन है, histogram of uniform width and of and of varying width, ये वाला जो पोर्शन है ये हिस्टोग्राम, ये आपको नहीं पढ़ना है। ये जो हिस्टोग्राम के जो क्वेश्चन है यहाँ से, ये हिस्टोग्राम के क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक। और हिस्टोग्राम को छोड़कर ये जो है bar graph and frequency polygons, ये तो पढ़ने हैं, केवल हिस्टोग्राम वाला जो पार्ट नहीं पढ़ना है। फिर इसके बाद इस चैप्टर में हिस्टोग्राम के बेस पे कुछ क्वेश्चन है फोर्टीन पॉइंट थ्री में, जैसे ये हिस्टोग्राम का एक क्वेश्चन दिख रहा है, है ना। तो इस प्रकार के जहाँ जहाँ भी हिस्टोग्राम फाइंड आउट करने के क्वेश्चन, जैसे ये है, ये वाला क्वेश्चन है, है ना, हिस्टोग्राम फाइंड आउट करने के क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने हैं, ओके। फिर इसका जो सेकंड जो पॉइंट जो डिलीट किया हुआ है वो मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, इसमें आपको कौन कौन सा नहीं पढ़ना है, मीन, मीडियन, है ना, ये जो नहीं पढ़ना है यहाँ पे।
ठीक है, ये वाला पोर्शन आपको नहीं पढ़ना है। मीन मीडियन ये जो पोर्शन है ये आपको नहीं पढ़ना है। तो इस 14.4 की जो एक्सरसाइज है जिसमें कि आप जो इस प्रकार के मीन मीडियन है ना, ये जो फाइंड आउट करते हैं ये आपको नहीं पढ़ना है। और मोड, मोड भी है उसी में, मीन मीडियन मोड ये सब नहीं पढ़ने हैं। अब लास्ट चैप्टर है 15 प्रोबेबिलिटी। तो इस प्रोबेबिलिटी वाले चैप्टर में कुछ भी पोर्शन डिलीट नहीं किया है, आपको पूरे पूरे जो है चैप्टर को कवर करना है। ठीक है, तो इस प्रकार जो class 9 के सिलेबस में जो चेंज हुआ है वो आप आसानी से समझ गए होंगे। ठीक है, तो अब आपको पता चल गया होगा कि हर चैप्टर से कौन-कौन से पॉइंट डिलीट हुए हैं और कौन-कौन से चैप्टर फुल्ली डिलीट किए हुए हैं। तो बच्चों बस आप इसे अच्छे से समझ लीजिए और उसके अकॉर्डिंग अपनी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कीजिए। Okay, thank you.